नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि डूलोकसेटीन टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, डूलोकसेटीन टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और डूलोकसेटीन टैबलेट की वज़े से क्या सा आवधानिया रखनी चाहिए। डूलोकसेटीन टैबलेट का उप्योग एंगजाइटी होने पर यानि चिंता वत तनाव को दूर करने के लिए डिप्रेशन होने पर नसों के दर्द और डाइबिटिक नियूरोपैथी होने पर किया जाता है। डाइबिटिक नियूरोपैथी शुगर की वज़र से होने वाली एक समस्या है। डाइबिटिक नियूरोपैथी होने पर शरीर की नसे कमजोर होकर डैमेज हो जाती है। डाइबिटिक निूरोपैथी होने पर हाथों व पैरों में जलन होना, हाथों व पैरों में सुई चुबने जैसी समवेध ना होना, कोई चोट लगने के बाद दर्थ का अनुभव ना होना, पैरों में इनफेक्शन होना और पैरों में अलसर होना आधी लक्षन डाइबिटि कंडिशन है जिसमें पुरे शरीर की मासपेशियों में दर्थ और शरीर में ठकान होने की समस्या हो जाती है डूनोक्सेटीन एक सॉल्ट नेम है डूनोक्सेटीन टैबलेट को डुवानता डूनोटन और डुकसेड आधी ब्रैंड नेम से भी जाना जाता है डूनोक्सेटीन टैबलेट 20MG, 30MG, 40MG वा 60MG की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है साइड इफेक्ट्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में डूनोक्सेटीन टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में डूनोक्सेटीन टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं जैसे उल्टी आने का मन होना, मुँ में सूखापन होना, नीन अधिक आना, शरीर में ठकान होना, सिरदर्ध होना, कब्स होना, भूप कम लगना और पसीना अधिक आना आधी साइड इफेक्ट्स नहीं डूनोक्सेटीन टैबलेट की वजह से हो सकते हैं अब हम डिसकस करेंगे की डूनोक्सेटीन टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। डूनोक्सेटीन टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। डूनोक्सेटीन टैबलेट को दिन में एक बार और हर एक निर्धारित समय पर लेना recommended होता है। अगर आपको duloxetine tablet को दिन के समय में लेने के बाद मींद अधिक आती हैं, तो आप duloxetine tablet को शाम के समय ले सकते हैं। आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर duloxetine 20 mg या duloxetine 30 mg टैबलेट को दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं। लेकिन बाद में जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर duloxetine tablet की डोज को कम या ज्यादा कर सकता है। duloxetine tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको duloxetine tablet को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि duloxetine tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। duloxetine tablet के साथ आपको शराप का सेवन नहीं करना चाहिए। और duloxetine tablet को लेने के बाद जाइविंग नहीं करनी चाहिए। और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए, जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती है। क्योंकि duloxetine tablet को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नींद आ सकती है। लिवर या किड्नी की कोई गंभीर बीमारी होने पर duloxetine tablet को लेना recommended नहीं होता है। इसलिए इन कंडिशन्स में duloxetine tablet को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को duloxetine tablet या इसके किसी भी इंग्रिडेंट से allergy है। तो ऐसे व्यक्तियों को duloxetine tablet का सेवन नहीं करना चाहिए। और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को भी बताना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए डूनोकसेटीन टाबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है। स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए डूनोकसेटीन टाबलेट का सेवन करना सुरक्षित है। वैसे डूलोकसेटीन टैबलेट मा के दूद में थोड़ी सी मात्रा में निकलती है। लेकिन इसकी वज़से दूद पीने वाले बच्चे में अभी तक कोई साइड इफेक्स नोटिस नहीं किये गए है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डूलोकसेटीन टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका डूलोकसेटीन टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते है प्रश्ण हें कर दो किर से उन्यवा थामें कर देना और को सकते हैं économisch.